नमस्कार, सत श्री अकाल, हेलो, हाय एंड welcome. दोस्तों आप सभी का स्वागत है StudyIQ के इस प्लेटफॉर्म पर, जहां पर हम IB ACIO के सभी current affairs कवर कर रहे हैं। अभी हम जनवरी के अंदर हैं, जनवरी के current affairs के ऊपर फोकस कर रहे हैं। एंड दोस्तों आज शायद जनवरी खत्म हो जाए and then from tomorrow we will start with February. How are you guys, कैसे हैं सब? सभी को नमस्कार। जी हाँ, I hope things are clear. तो देखो, दो तीन चीजें आपको बताना चाहता हूं। सबसे पहली चीज, हमारा बैच ऑलरेडी स्टार्टेड है ACIO का, और आज उस बैच की फर्स्ट क्लास होने वाली है। पहली क्लास आज है, पहली क्लास उस बैच की दोस्तों आज होने वाली है। अगर आपने एनरोल किया है वेल एंड गुड, नहीं किया तो कर लो जी, किस चीज का वेट कर रहे हो, ठीक है। You don't have any time. Okay, और बताओ एनीथिंग एल्स? ठीक है, ओके। तो दोस्तों चलिए शुरू करेंगे क्लास को without further ado. I hope कि अभी ब्राइटनेस वाला इशू क्लियर है, अ, अभी सब कुछ सही दिख रहा है आपको। आइए, सो let's start. तो देखिए, शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि IB ACIO का कोर्स हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं। This is an opportunity, और अगर आपके सामने अपॉर्चुनिटी आती है तो आ, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको उसको सीज करना है, उसको सक्सेस में कन्वर्ट करना है। उसी के लिए ये बैच लॉन्च किया हमने, जहां पर आप एडमिशन ले सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं कोड RTLIVE का। थ्री ट्रिपल नाइन उसका प्राइस है। आज से क्लासेस स्टार्ट हैं। कल ओरिएंटेशन क्लास हो चुकी है जिसको मैंने यूट्यूब पर दिलवा दिया है। अमित सर ने वो क्लास ली थी, ठीक है दोस्तों। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मेरा नाम रोहन त्यागी है और ऑलरेडी मैं इस एग्ज़ाम को क्लियर मैंने किया हुआ है और इसके बारे में काफ़ी सारे वीडियोज़ मैं यहाँ पर बना चुका हूँ। तो इस एग्जामिनेशन की एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब नोटिफिकेशन आती है और जब एग्ज़ाम होता है उसके बीच में एक से सवा महीने का समय होता है। तो उस टाइम पीरियड में आपको अपनी ओरिएंटेशन किसी दूसरे एग्जाम से हटाकर इस एग्जाम पर लेकर आनी होती है, यानी कि आपको अपने गियर चेंज करने पड़ते हैं बेसिकली, because आप में से सभी लोग या तो एसएससी की तैयारी कर रहे होंगे या upsc की तैयारी कर रहे होंगे, यानी कोई भी आप में से ऐसा बच्चा नहीं होगा जो स्पेसिफिकली सिर्फ और सिर्फ आईबी की तैयारी कर रहा होगा। So it is not a main exam basically. Yes और no, am I right और नॉट?
बताएं मुझे सर टाइम क्या रहेगा इस सीरीज़ का? यार इस सीरीज़ का टाइम हम अभी फिक्स नहीं हुआ है, नेक्स्ट वीक को मैं फिक्स कर दूंगा, ठीक है। अभी मैं कुछ थोड़ा सा बिजी चल रहा हूँ, तो I will fix the time next week. Next Monday से टाइमली क्लास होगी। कल भी इसी टाइम पर ग्यारह बजे क्लास होगी, सवा ग्यारह बजे क्लास होगी। परसों की क्लास का मैं थोड़ा सा डाउटफुल हूँ, शायद होगी या नहीं, क्योंकि परसों की क्लास को मैं सैटरडे को लेने की कोशिश करूंगा। परसों मैं आपको ब्रेक दूंगा so that you can revise all of the things that I have taught to you, क्योंकि थोड़ा सा यार बीच में रिविजन की थोड़ी सी जरूरत है आप लोगों को। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप मान के चलें कि आपके पास टीयर वन के लिए सिक्सटी डेज का समय बचा है, सिक्सटी डेज, सिक्सटी डेज। और अगर आप इस क्लास को करते हो, इस बैच को ज्वाइन करते हो जिसकी क्लासेस आज से शुरू हैं, जीएस से क्लास शुरू हो रही हैं, जनरल स्टडीज से, दोपहर से इसके बैचेस शुरू हो रहे हैं, तो मैं आपको ये बात बता दूं दोस्तों कि आपकी क्लास लगभग डेली छः घंटे की रहेगी, सिक्स आवर्स। हम्म तो सिक्स आवर्स आपके दिन के चले गए यहाँ पे। इसके अलावा आपको पांच घंटे और निकालने हैं। मैं मान के चल रहा हूं कि आप सात घंटे सोओगे और जो बचे हुए टाइम है उसमें कुछ ब्रेक लोगे, ठीक है, कुछ काम करोगे घर के। तो अगर आपने ग्यारह घंटे ACIO को डेडिकेट कर दिए तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं पाएगा। ये बात याद रखना, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, तो आप जितनी मेहनत करोगे उस हिसाब से आपको रिजल्ट मिलेगा। देखो ब्रेन्स में, दिमाग में उन्नीस बीस का फर्क होता है लोगों में, बट जो असली फर्क आता है वो आपके अप्रोच से आता है, ठीक है। तो छः घंटे की क्लासेस आप कर सकते हो, और मैं ये नहीं बोल रहा सारी क्लासेस करो, कुछ क्लासेस को आप टू एक्स स्पीड पर बाद में देख सकते हो। फॉर एग्जांपल आप में से किसी के क्वांट बहुत अच्छी होगी, आपको इतनी हेल्प की जरूरत नहीं है क्वांट में। किसी की रीजनिंग बहुत अच्छी होगी, आपको इतनी ज़रूरत नहीं है रीजनिंग की। किसी का जीएस बहुत अच्छा होगा, आपको जीएस की इतनी ज़रूरत नहीं है, लाइक that. सो इसमें से भी आप दो घंटे निकाल कर यहाँ पर डाल सकते हो, यानी कि इतनी सेल्फ स्टडी कर लो, इतनी क्लास कर लो, सिलेक्शन डेफिनेट है। अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूं तो मेरे केस में भी यही हुआ था। I was preparing for SSC, UPSC, दोनों को एग्जाम में दे रहा था साथ में, ठीक है। एसएससी का एक एग्जाम हुआ करता था उस टाइम पर, साइंटिफिक असिस्टेंट का एक एग्जाम होता है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट में, तो उस एग्जाम के लिए मैं प्रिपरेशन कर रहा था, ठीक है। एसएससी का वो एग्जाम था, बट upsc मेरा मेन फोर्टे था जिसकी मैं तैयारी कर रहा था।
तो मैंने भी ये किया था कि जब ये एग्जामिनेशन का मैंने फॉर्म भरा तो मैंने लास्ट का एक महीना टोटल डेडिकेशन से ACIO की प्रिपरेशन करी थी। उसमें मैंने क्वांट रीजनिंग थोड़ी देखी थी, current affairs थोड़े से देखे थे, ठीक है। और मेरी यही अप्रोच थी, यही अप्रोच थी। और जो ये बचा हुआ टाइम था इसको मैं upsc के लिए डेडिकेट कर देता था। बट ये मैंने थोड़ा दिन के लिए पॉज कर दिया था because मुझे लगा था कि यार अगर ये जॉब मिल जाती है तो एक अच्छी बैकअप प्लान बन जाएगा, इस जॉब के साथ तैयारी कर सकता हूँ। Because मुझे पता था कि इस जॉब में डेस्क वर्क भी है, डेस्क पर हो, फील्ड में हो, तो डेस्क वर्क जब होता है तो आप बेटर तरह से प्रिपरेशन कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूरी थी, तो मैंने ऐसा किया। तो आप लोगों के लिए स्ट्रैटेजी सही है कि आप क्लासेस के साथ ये कर लें। अगर आपको सेल्फ स्टडी करनी है, आपको क्लासेस नहीं करनी, तो आप ये पूरा टाइम अपना सेल्फ स्टडी में दे सकते हैं, इट्स अप टू यू, ठीक है। अपनी जो क्लास चल रही है ऑनलाइन ये वाली कर सकते हैं। जिन बच्चों ने इसमें एडमिशन ले लिया है इस बैच में, वो लोग ऑनलाइन क्लास ना करें तो बेटर है, बिकॉज आपके current affairs कॉन्सेंट्रेटेड तरीके से कवर करवाए जाएंगे, ठीक है। तो उसकी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यार आप बार बार डेली एक ही क्वेश्चन पूछते हो, सर स्पेक्स कंपलसरी है नहीं है, हाइट, भाई नोटिफिकेशन पढ़ लो जाके सीधा वेबसाइट पर, लिंक मैंने डाला हुआ है ऑलरेडी हमारे ग्रुप पर। दोस्तों अगर कोई भी आपको डाउट है, गिला शिकवा है, तो ये मेरा ईमेल आईडी है, इस पर आप पूछ लेना, ठीक है। This is my official email ID. Secondly हमारा ग्रुप जो है उसका नाम है ACIO RTLIVE, इसको ज्वाइन कर लेना। जो इस क्लास की पीडीएफ फाइल है वो विद इन हाफ एन आवर मिल जाएगी। दोस्तों तीन पीडीएफ्स आपको ऑलरेडी मैं दे चुका हूं, मिल चुकी है सभी को, सभी ने डाउनलोड करके रख ली है, पढ़ लिया है, उसके अंदर क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लिए हैं। Give me a thumbs up अगर ये कर लिया है तो। हाँ जी, पीडीएफ डाउनलोड हो गई है सबकी, या फिर आप मेरे को इंस्टाग्राम पर भी पिंग कर सकते हो कि मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, ठीक है। ये टेलीग्राम, ये इंस्टाग्राम और ऊपर ईमेल, ठीक है, जीमेल। तो यार कोई डाउट हो तो यहाँ पूछ लेना। डेली आप यही क्वेश्चन पूछते हो, सर स्पेक्टिकल्स, स्पेक्स का क्या सीन है, सर हाइट का क्या सीन है, भाई नोटिफिकेशन पढ़ लो, मैं लिंक डाल चुका हूँ अपने ग्रुप पर, ये सर नो। तो आपकी स्ट्रैटेजी थोड़ी सी मैंने आज ट्वीक करने की कोशिश करी है, अगर आप इस स्ट्रैटेजी से चल रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बस यही है कि ये कॉन्सेंट्रेटेड पढ़ाई होनी चाहिए, ठीक है। और कॉन्सेंट्रेटेड पढ़ाई के लिए ये बैच हमने ऑफ कोर्स लॉन्च किया ही हुआ है, नहीं है तो आप you can do your self study as well, ठीक है। जैसा कि मैंने आप कल आपको बताया था that I joined a coaching in Mukherjee Nagar for ACIO as well.
तो चलिए दोस्तों शुरू करेंगे आज की न्यूज़ के साथ। सबसे पहली न्यूज़ जो आ रही है वो है इंडिया और चाइना के बीच ट्रेड। देखिए, इंडिया का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर चाइना है। India's largest trading partner is China. और ऑफ कोर्स चाइना की जो इकोनॉमी है वो इंडिया से काफ़ी बड़ी है। चाइना बहुत सारे प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर करता है, इंडिया में एक्सपोर्ट करता है, जिसमें से इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत ही ज़्यादा हैं। आपके फ़ोन्स जो हैं जिनमें आजकल लिखा होता है make in India, made in India, इनके जो कंपोनेंट्स हैं जैसे कि कैमरा, कैमरे के अंदर sensors, every other component of this phone, ये मोस्टली चाइना के अंदर मैन्युफैक्चर किया जाता है और इंडिया में इन कंपोनेंट्स को लेकर आके इनको सिर्फ असेंबल किया जाता है। ठीक है, तो हमारे पास अभी तक सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन की उतनी अच्छी टेक्नोलॉजी नहीं है। वी आर स्टिल ट्राइंग कि ये छोटे-छोटे कंपोनेंट्स भी इंडिया के अंदर बने, हम बेसिक मटेरियल दुनिया से उठाएं और कंपोनेंट्स प्रोड्यूस करें। और इसी वजह से इंडिया में आप देखेंगे कि चाइना के साथ हमारा ट्रेड डेफिसिट बहुत ज़्यादा है। ट्रेड डेफिसिट यानी कि फॉर एग्जांपल लेट्स से दो देश हैं, ये देश लगभग सौ रुपए का सामान इस देश को बेचता है, लेकिन ये देश सिर्फ साठ रुपए का सामान बेच पाता है। हम्म, तो इन दोनों देशों के बीच में चालीस रुपए का ट्रेड डेफिसिट है। There is a trade deficit of forty rupees. Ideally कोशिश ये की जाती है कि ये ट्रेड डेफिसिट कम हो। जैसे कि भारत है, इंडिया है, वो रशिया को फूड एक्सपोर्ट्स कर देता है, एग्रीकल्चर तो है हमारे पास अच्छा, और रशिया हमें हथियार दे देता है, तो एक बैलेंस हो जाता है। यस और नो? मिडिल ईस्ट के साथ ऐसा ही है। मिडिल ईस्ट इंडिया को तेल दे देता है, ऑयल एंड गैस, और इंडिया मिडिल ईस्ट को क्लोथ्स एंड फूड प्रोवाइड करता है। सो ट्रेड डेफिसिट थोड़ा सा कम हो जाता है। बट चाइना के अंदर ऑलरेडी हर चीज इतनी ज्यादा है कि हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है वो 100 बिलियन क्रॉस कर गया। टोटल ट्रेड 135 बिलियन का था, जिसमें से 100 बिलियन ट्रेड डेफिसिट था, देख सकते हैं आप। ठीक है, सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, समझ लें। अब चाइना के साथ हमें ट्रेड डेफिसिट कम करना है, इट इज इंपॉर्टेंट, बट कैसे करना है ये इस एग्जाम के रेडियस से बाहर है। वो upsc के मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है कि कैसे आप ट्रेड डेफिसिट कम कर सकते हैं। हाँ, आपसे इंटरव्यू में पूछा जा सकता है, बट इकोनॉमी के ऊपर क्वेश्चंस जो हैं वो मैंने बहुत ही कम देखे हैं, रेयरली जो सामने बैठे होते हैं पैनलिस्ट वो आपसे पूछते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन आपके सामने है, क्या आंसर है? ऑफ कोर्स बताएं।
यूएस का इंडिया के साथ ट्रेड डेफिसिट है उल्टा है वहां। आंसर is जी हाँ, China, D. Got it. Next दोस्तों, नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। देखिए, श्रीलंका डेट ट्रैप में फंस चुका है चाइना के। अब इंडिया को घेरने के लिए, इंडिया को इंडिया की टेरिटरी में, हमारे क्षेत्र में मात देने के लिए चाइना ने एक स्ट्रैटेजी अपनाई। चाइना ने बोला कि जो इंडिया का स्ट्रांग होल्ड है नेबरहुड में, मुझे उसको कम करना है। तो ऑलरेडी चाइना के साथ इंडिया के इश्यूज चल रहे थे, तो पाकिस्तान जो था, you know, पहला टारगेट था चाइना का, और पाकिस्तान ने सबसे पहले चाइना को शक्सगम वैली गिफ्ट करी। उसके बाद पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के थ्रू काराकोरम हाईवे निकाला और वो चाइना से कनेक्ट कर दिया चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के थ्रू। ठीक है, उसके बाद श्रीलंका, श्रीलंका के अंदर गवर्नमेंट आई एंटी इंडिया। वो गवर्नमेंट एंटी इंडिया इसलिए थी because कुछ हमारे पुराने प्राइम मिनिस्टर्स ने उनको सपोर्ट नहीं किया था। तो उस बात का फायदा उठाते हुए चाइना ने श्रीलंका के अंदर अपना स्ट्रांग होल्ड बनाना शुरू किया। ठीक है, और राजपक्षा एंड फैमिली जब पावर में थी श्रीलंका में, तो उन लोगों ने श्रीलंकन एसेट्स को बेचना शुरू किया चाइना को। And that was a very corrupt family, जो राजपक्षास जो फैमिली थी। और उसमें से हम्बनटोटा जो पोर्ट था श्रीलंका का, that was gone to China. Colombo port जो है उसका एक छोटा सा पार्ट है, ईस्टर्न टर्मिनल बोलते हैं उसको, वो भी चाइना के पास चला गया है। चाइना ने वहां पर इतने बड़े बड़े क्रेन्स वगैरह लगा रखी हैं कि चाइना वहां पर अपने एयरक्राफ्ट कैरियर्स को भी डॉक करा सकता है। और चाइनीज सबमरीन्स और रिसर्च वेसल तो श्रीलंका में डॉक होती ही रहती हैं, वो तो डेली की न्यूज बन चुकी है दोस्तों। ठीक है, तो चाइना अपनी स्ट्रैटेजी से इंडिया के नेबरहुड को कैप्चर करने में लगा हुआ है, और ये न्यूज एक एग्जाम्पल है चाइना की स्ट्रैटेजी की, आप देख सकते हैं। अब चाइना के डेट ट्रैप में श्रीलंका इतना फंस गया, इतना घुस गया कि श्रीलंका की इकोनॉमी जो है वो बद से बदतर होती गई। राजपक्षाज जो थे उनके करप्शन, उनके मिसमैनेजमेंट की वजह से श्रीलंकन इकोनॉमी वॉज गॉन। और श्रीलंका ने डिसाइड किया कि 2030 तक वो अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ को हाफ कर देंगे। देखिए, अगर श्रीलंका की मिलिट्री वीक होती है तो इंडिया का कोई फायदा नहीं है, नुकसान ही है। Because अगर अब श्रीलंका में कुछ होता है तो इंडिया को श्रीलंका की हेल्प करनी पड़ेगी through its own resources. For example, क्या हमने मालदीव्स की हेल्प नहीं करी थी? दोस्तों, ऑपरेशन कैक्टस के बारे में पढ़िएगा जाके विकिपीडिया पर कि किस तरह से एक कू डिटा, एक कू होती है, मिलिट्री कू हो रही थी, मालदीव्स में, उसको रोकने के लिए आगरा से पैरा कमांडोज को लिफ्ट ऑफ किया गया था इन मालदीव्स में जाकर। उन्होंने उस समय के प्रेसिडेंट को, मालदीवियन प्रेसिडेंट को सेव किया था ऑपरेशन कैक्टस के थ्रू। और इंडिया उस ऑपरेशन में सक्सेसफुल इसलिए था बिकॉज हमारे पास अच्छी इंटेलिजेंस मौजूद थी टेररिस्ट्स के बारे में जो वहां पर अटैक कर रहे थे। आ रही है बात समझ? तो गाइज ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। श्रीलंका ने डिसाइड किया है वो कि अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ को कम कर देगी because of economic woes, economic issues. तो क्वेश्चन है कौन सी ऐसी कंट्री है जो अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ को हाफ कर देगी 2030 तक? अच्छा, अपने लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए श्रीलंका क्या कह रहा है, हम स्ट्रेंथ तो कम कर रहे हैं लेकिन हम टेक्नोलॉजी पर ज्यादा फोकस करेंगे। <laughs> That's what they say. What's the answer? बताएं। Answer is Sri Lanka. Answer is Sri Lanka. Answer is A. ठीक है, ओके। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं दोस्तों। देखिए, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर कुछ रशियन कॉस्मोनॉट्स, एस्ट्रोनॉट्स फंस गए थे और जो उनकी शिप थी, जो उनका एयरक्राफ्ट था जिसमें बैठकर उनको वापस आना था अर्थ पर, वो एयरक्राफ्ट खराब हो गया था ऊपर। तो रशिया ने एक एम्प्टी, एक ब्लैंक स्पेस कैप्सूल लॉन्च करी जो जाकर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से डॉक हुई और उस कैप्सूल में बैठकर ये कॉस्मोनॉट्स वापस पहुंचे अर्थ पर। ठीक है, तो जो कैप्सूल लॉन्च की थी उसका नाम था सोयूज कैप्सूल, ये लिखा हुआ है यहां पर। ठीक है, तो जो डैमेज्ड स्पेसक्राफ्ट था, जो अनसेफ था रिटर्न के लिए अर्थ पर, उसको रिप्लेस किया और अपने एस्ट्रोनॉट्स को वापस वो लेकर आया। तो बताएं कौन सी स्पेस एजेंसी ने ये मिशन किया लॉन्च? रशिया की जो स्पेस एजेंसी है जिसका नाम है रॉसकॉस्मोस, ये रही। आंसर इज सी। ठीक है, सो ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं उषा रेड्डी जी की। ठीक है, तो दोस्तों ये स्टेट सीनेटर बनी है district 22 in US state of Kansas. Indian है ऑफ कोर्स, इंडियन ओरिजिन की है। तो who among the following has been sworn in as state senator for district 22 in the US state of Kansas? Answer is one word question है।
Answer is of course Usha Reddy. Answer is Usha Reddy. One word था। नेक्स्ट दोस्तों, राजनाथ सिंह जी ने उत्तराखंड में हमारे वीर जवानों को जो शहीद हो चुके हैं उनके लिए एक स्मारक स्थापित किया है जिसका नाम है शौर्य स्थल, और यह किया गया है fourteen January last year in the armed forces veterans day वाले दिन। ठीक है, तो सिंपल वन वर्ड क्वेश्चन यहां से बनता है कि शौर्य स्थल कहां पर, किस स्टेट में स्टैब्लिश किया गया है? शौर्य स्थल कहां पर है बताएं? Answer is C Uttarakhand. One word. Next आएंगे एक और क्वेश्चन पर। यूनाइटेड स्टेट्स के कैंडिडेट हैं आर बॉनी गैब्रियल, यूएस की सॉरी कैंडिडेट थी, and she this lady has become Miss Universe. ये बनी है। Simplistic. Who amongst the following has been crowned as Miss Universe 2022? Answer is, थोड़ी थोड़ी देखने में लारा दत्ता की तरह लग रही है मेरे को। लारा दत्ता भी मिस यूनिवर्स रह चुकी हैं बाय द वे। ठीक है, आंसर इज जी हाँ, R Bonnie Gabriel. Next, great यार, पढ़ोगे तो हो जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ पर आएंगे दोस्तों। देखिए टी ट्वेंटी मीटिंग के बारे में कल भी मैंने बात करी थी और इसके बारे में ऑलरेडी आपको बताया था, तो ये एक रिपीट क्वेश्चन है। टी ट्वेंटी मीटिंग कहाँ हो रही है बताएं? भोपाल में। तो रिपीट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज। देखो एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इस एग्जाम में, वो ये है कि जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं और उनके डिपार्टमेंट्स हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। खास रूप से चार मिनिस्ट्रीज मैं आपको बताऊंगा जिनके डिपार्टमेंट्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, जो हम जीएस में आपको पढ़ाएंगे भी। एक तो ministry of home affairs, ministry of finance MinFin, तीस दूसरा जो है ministry of science and technology, और एक पीएमओ के अंडर कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है ये भी पता होना चाहिए। यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन दोस्तों बन सकता है। ठीक है, बता तो रहा हूँ यार रसूल जी। तो फाउंडेशन डे कब है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का? आंसर इज फिफ्टींथ जनवरी को मनाया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट वन वर्ड क्वेश्चन है ये, इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं।
तो दोस्तों रिसेंटली आर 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 को ब्रेक थ्रू परफॉर्मेंस मिला था एक award, twenty seventh satellite award by International Press Academy. तो कौन सी मूवी थी? रामचरण जी की आर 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 थी। तो आंसर इसका सी है, सॉरी uh, ये गलत है इसमें, आंसर इज सी, ठीक है, गलत लिखा हुआ ऊपर। नेक्स्ट, निजाम ऑफ हैदराबाद। तो दोस्तों आपको पता है कि जब दिल्ली आगरा में मुगल कोर्ट्स में प्रॉब्लम्स चल रही थी तो उस समय पर बहुत सारी रियासतें स्टैब्लिश हुई, अवध, बंगाल, हैदराबाद। और हैदराबाद के निज़ाम ने साउथ इंडिया में अपना अच्छा वर्चस्व बनाया था और उनके डिसेंडेंट जो थे लास्ट, अभी आप देख सकते हैं उनकी डेथ हुई है, लास्ट निज़ाम ऑफ हैदराबाद मुकर्रम जहां बहादुर, जो टर्की में जिनकी मृत्यु हो चुकी है, ठीक है। तो इसके ऊपर वन वर्ड क्वेश्चन बन सकता है, हैदराबाद इज द आंसर, ठीक है। तो ये चीज याद रखें, समझ लें। संसद खेल महाकुंभ 2022, संसद खेल महाकुंभ 2022। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बस्ती डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश में मोदी जी ने इस महाकुंभ जो खेल है इसको किया। तो बताएं आंसर इसका, it is from Uttar Pradesh. One word question है दोस्तों ये भी। नीलाक्षी सा सिन्हा जो मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर में एक ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं, उनको अर्मेनिया का एम्बेसडर बना दिया गया है। उनको रिपब्लिक ऑफ अर्मेनिया का एम्बेसडर बना दिया गया है, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी है। इट इज, देखो अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में बहुत सारे इश्यूज चल रहे हैं। अगर मैं वर्ल्ड कॉन्फ्लिक्ट्स की आज के समय पर बात करूं तो अफ्रीका में बहुत सारे इश्यूज चल रहे हैं। चैड में, नाइजीरिया में बोको हरम वाला इशू चल रहा है, सूडान में प्रॉब्लम्स चल रही हैं, कॉन्गो में फाइटिंग चल रही है। लेकिन हम अफ्रीका से बाहर निकलते हैं तो पांच ऐसे कॉन्फ्लिक्ट्स हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। पहला कॉन्फ्लिक्ट है रशिया यूक्रेन वॉर, जिसको चलते हुए अब लगभग दो साल का समय हो चुका है, तीन साल होने वाले हैं, अभी तक चल रही है, कब तक कंटिन्यू रहेगी पता नहीं। दूसरा कॉन्फ्लिक्ट जो चल रहा है लास्ट दो तीन सालों से वो है नगोर्नो काराबाख क्राइसिस, और वो अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच चल रहा है। देखो अर्मेनिया और अजरबैजान की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले भाई मैप पर आपको ये चीज दिखाऊंगा मैं, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैप्स यहां खोल लेते हैं।
जी। तो ये आपको जो एरिया दिखता है, देखो ये अजरबैजान है जिसकी कोस्ट लाइन कैस्पियन सी के साथ है, जो कि सबसे बड़ी लेक है वर्ल्ड की। और यहाँ पर आपको अर्मेनिया दिखता है, देखो ये रहा, दिख रहा है अर्मेनिया। और ये जो रीजन आपको दिखता है ना, ये वाला, ये नगरोनो कारबाख रीजन है, नगरोनो कारबाख रीजन। तो अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में फाइटिंग चल रही है, जहां पर अजरबैजान को खास रूप से ईरान का सपोर्ट है, अर्मेनिया को रशिया का सपोर्ट था, पर रशिया यूक्रेन में बिजी है और इंडिया भी यहाँ पर अर्मेनिया को सपोर्ट करता है। हम काफ़ी सारे वेपन्स यहाँ पर, जैसे कि पिनाका रॉकेट्स अर्मेनिया को दे चुके हैं नगरोनो कारबाख क्राइसिस में लड़ने के लिए। ऑल्दो अर्मेनिया हार चुका है, अजरबैजान को टर्की का बहुत सपोर्ट है, पाकिस्तान का बहुत सपोर्ट है, बट हम लोग बेसिकली अर्मेनिया को उतना सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं because Armenia चारों तरफ से एक्सेप्ट जॉर्जिया सबसे घिरा हुआ है। ठीक है, एक तरफ टर्की है, एक तरफ ईरान है। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्फ्लिक्ट है। तो दूसरा कॉन्फ्लिक्ट ये है। तीसरा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ कोर्स अब इसराइल फिलिस्तीन है जो चल रहा है, आपको पता ही है, वॉर चल रही है गाजा में। चौथा कॉन्फ्लिक्ट जो चल रहा है दोस्तों वो है मेक्सिको में जो ड्रग कार्टल्स हैं वो आपस में लड़ रहे हैं। So that is the fourth big conflict that is going on. And fifth, Africa के अंदर बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स जो चल रहे हैं। तो इन कॉन्फ्लिक्ट्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, क्वेश्चन आने के उम्मीद है यहां से। नेक्स्ट बात करते हैं न्यूज की। दोस्तों दुनिया में अगर आप असॉल्ट राइफल्स की बात करें, ऑटोमेटिक सेमी ऑटोमेटिक राइफल्स की बात करें, तो AK-47 का नाम सबसे ऊपर आता है, because ये राइफल टेररिस्ट से लेकर स्पेशल फोर्सेस के पास तक आपको देखने को मिलती है। और इसको कुछ लोग कलाशनिकोव भी बोलते हैं, जो कि AK-47 rifle होती है। लेकिन दोस्तों AK-47 rifle काफी पुरानी राइफल है और उसके बहुत सारे अपग्रेडेड वर्जन्स आ चुके हैं। उसमें से एक वर्जन है AK-203। आप देख सकते हैं AK-203 is just like AK-47, देखने में AK-47 लगती है, but it is high tech, बेहतर है, ज़्यादा अच्छी है, ज़्यादा अपडेटेड राइफल है। ठीक है, देख सकते हैं। तो दोस्तों अमेठी के अंदर एक ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है, कोरवा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, वो अब कलाशनिकोव राइफल्स को मैन्युफैक्चर करने वाली है। ये बात आपको याद रखनी है, this is very important. इसके ऊपर मैंने एक शॉर्ट्स भी बनाई थी एक बार, आ, मेरे को याद है। और देख सकते हैं कि इंडिया के अंदर हमारी इंडियन आर्मी के लिए, हमारी फोर्सेस के लिए, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के लिए भी ये राइफल अब मौजूद होगी। AK-47 का बेटर वर्जन होगी। This is the AK-203 rifle. Got it? Okay. तो ये कहाँ बनेगी? अमेठी में बनने वाली है। तो क्वेश्चन यही आता है कि AK-203 Kalashnikov AK-203 कहाँ पर बनेगी, आंसर बताएं इसका।
जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर है डी अमेठी। वेरी गुड, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट you know news की। वो न्यूज है इंडिया ने क्यूबा को कुछ वैक्सीन्स दी थी, पेंटावेलेंट वैक्सीन्स प्रोवाइड करी थी, आप देख सकते हैं। तो पेंटावेलेंट यानी कि कुछ डिजीजेज हैं ऐसी, यानी कि ऐसी वैक्सीन्स जो एक वैक्सीन है लेकिन बहुत सारे डिजीज़ के ऊपर वो काम करती है, जैसे कि for example diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B, haemophilus influenza के ऊपर ये करती है। तो इंडिया ने गिफ्ट करी थी, डोनेट की थी साढ़े बारह हजार वैक्सीन्स एक देश को जो है क्यूबा। क्यूबा जो देश है, अभी इसके बारे में आपको बताता हूं। सबसे पहले बड़ा ही इंटरेस्टिंग देश है। देखिए क्यूबा जो देश है ये लोकेटेड है नॉर्थ अमेरिका में, कैरेबियन के पास। यहां पर देखें ये नॉर्थ अमेरिका है और ये आइलैंड कंट्री जो आपको दिखती है क्यूबा है। हुँ? दोस्तों आपको पता है कि वर्ल्ड वॉर टू के दौरान, उसके बाद जब कोल्ड वॉर, शीत युद्ध चल रहा था, तो उस टाइम पे Cuba was a ally, a friend of Russia. Cuba socialist है आज भी, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। तो इंडिया ने क्यूबा को ये गिफ्ट करी है वैक्सीन्स, याद रखिएगा, बहुत ही अच्छी न्यूज़ थी। और इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है वन वर्ड, इसका आंसर आप दे सकते हैं। आंसर क्या है बताएं, व्हाट्स द आंसर? जी हाँ, क्यूबा को हम वर्ल्ड की शुगर बोल भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो ट्रॉपिकल क्लाइमेट है उसमें अच्छी शुगर केन उगती है और शुगर एक्सपोर्ट्स जो हैं क्यूबा के वो मोस्टली यूएस की तरफ जाते हैं। और बराक ओबामा एक ऐसे प्रेसिडेंट थे यूएस के जिन्होंने क्यूबा के साथ वापस से डिप्लोमेटिक टाइज शुरू किए। हाँ जी, एक वन ईयर तक आएंगे आकाश, ठीक है। तो आंसर इज ए क्यूबा, ठीक है, इट्स फाइन, ए आंसर है। नेक्स्ट दोस्तों, जैसे कि टी ट्वेंटी हुआ था जी ट्वेंटी के तहत, इसी तरह से बी ट्वेंटी बिजनेस लीडर्स की मीटिंग यहां पर हुई थी इंडिया में, आप देख सकते हैं। और ऑफ कोर्स बिजनेस की बात आती है तो Gujaratis are number one, and इसीलिए ये कहां हुई थी? गांधीनगर, गुजरात, गुजराती कैपिटल में। तो बी ट्वेंटी मीटिंग जो हुई थी वो हुई थी गुजरात की कैपिटल गांधीनगर में। तो वही क्वेश्चन है, B twenty India inception meeting will be held in which city? हो चुकी है ऑल दो, अब बताएं। गांधीनगर, गुजरात। कहां दोस्तों? गांधीनगर, गुजरात, ठीक है। सो इस चीज को याद रखिए।
Got it? Okay, तो answer is C Gandhinagar. Next आते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। दोस्तों डेवोस में located headquartered World Economic Forum एक बहुत ही बड़ा थिंक टैंक है दुनिया भर में, बहुत सारी रिपोर्ट से पब्लिश करता है। अच्छा, एसीओ एग्जाम के लिए मैंने आपको बताया था कि आपको पहली चीज़ तो सभी मिलिट्री एक्सरसाइजेस के बारे में पता होना चाहिए। इंडिया के जो नेबरहुड के साथ रिलेशनशिप है उस पर काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनते हैं। एक क्वेश्चन जो बन सकते हैं अब वो रिपोर्ट्स पर भी बन सकते हैं। तो पांच ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनकी सभी रिपोर्ट्स को आप रट लेना, और जब मैं ये क्लास एंड करूंगा तो लास्ट में आपको एक लिस्ट समरी दूंगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की सभी रिपोर्ट्स के बारे में, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की जितनी रिपोर्ट्स हैं उसके बारे में, वर्ल्ड बैंक जितनी रिपोर्ट्स पब्लिश करता है उसके बारे में, यूनाइटेड नेशंस काफ़ी सारे रिपोर्ट्स पब्लिश करता है, यूनाइटेड नेशंस की बहुत सारी बॉडीज उसके बारे में, और यूएस की एक बॉडी है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की, वो भी कुछ रिपोर्ट्स पब्लिश करती हैं वर्ल्ड के बारे में, तो वो भी आपको पता होनी चाहिए। तो ये एक लिस्ट आ जाती है लास्ट में, तो वो एक बार आपको देखनी पड़ेगी, एक बार अपने दिमाग में डालना पड़ेगा कि कौन सी रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, जिसकी एनुअल मीटिंग हुई थी डेवोस स्विट्जरलैंड में, और 2023 की जो थीम थी इस मीटिंग की वो थी कोऑपरेशन इन फ्रेगमेंटेड वर्ल्ड। क्या थी दोस्तों थीम? याद रखना है आप सभी को, क्या? Cooperation in a fragmented world, ठीक है। तो ये है। और कल मैंने आपको ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट के बारे में भी बताया था, याद करें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही वो निकालता है। ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट के बारे में बताया था, नहीं बताया था कल या परसों की क्लास में, लास्ट क्लास में, लास्ट लास्ट क्लास में। तो वही है दोस्तों, कहाँ हुई थी ये मीटिंग? लिखा हुआ है यार फोटो में, ये 2022 की है, बट 23 की जो मीटिंग थी वो कहाँ हुई थी? Davos, Switzerland. Got it? So ये काफी चीज इंपॉर्टेंट है। अच्छा, Bharat Gaurav tourist train, Bharat Gaurav tourist train ये इंपॉर्टेंट है न्यूज, क्यों? क्योंकि इसके अंदर इंडिया का नेबर नेपाल इंक्लूडेड है। देखिए आपको पता है कि जो रामायण की घटनाएं घटित हुई हैं मोस्टली वो गोरखपुर, अयोध्या जो एडजॉइनिंग नेपाल का एरिया है उसके अंदर घटित हुई हैं, ठीक है। सीतामढ़ी जो बिहार में एरिया है, रीजन है, तो ईस्ट यूपी पूर्वांचल का एरिया था जहां पर ये सब घटनाएं घटी हैं। तो भारत गौरव टूरिस्ट ट्रेन जो है वो एक ऐसी ट्रेन है जो अयोध्या से लेकर जनकपुर नेपाल को कनेक्ट करने वाली है। ये देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। हम्म, तो इससे एक तो इंडिया और नेपाल के बीच में कल्चरल रिलेशंस बढ़ेंगे और इस टूर का नाम रखा गया है श्री राम जानकी यात्रा, बिकॉज राम जी कहाँ के थे? अयोध्या के थे। और सीता जी कहाँ थी? उनका नाम जानकी है, कहाँ की थी वो? नेपाल में एक जगह है जनकपुर, कहा कहते हैं कि वहाँ पर उनका बर्थ हुआ था, ठीक है। और इसके अलावा कौन कौन सी साइट्स इस ट्रेन ये कहाँ कहाँ रुकेगी? नंदीग्राम रुकेगी, सीतामढ़ी रुकेगी, काशी रुकेगी, प्रयागराज रुकेगी, ठीक है। तो ये बात इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा। Bharat Gaurav tourist train of course किस कंट्री के साथ है? आंसर बताएं। आंसर है इसका नेपाल, डी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं इंटरनेशनल स्पाइस कॉन्फ्रेंस। देखो मसाले, देखो जो स्पाइस हैं, आपको पता है कि अंग्रेज इंडिया क्यों आए थे? Why Europeans came to India? क्योंकि उनको मोस्टली इंडियन मसाले चाहिए थे, ब्लैक पेपर, काली मिर्च चाहिए थी यार, अपनी मीट को, अपने फूड को प्रिजर्व करने के लिए। तो आज भी जो मसालों के अंदर ट्रेड है that is very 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 high. आज भी बहुत डिमांड है दुनिया भर में मसालों की। तो इसलिए इंटरनेशनल स्पाइस कॉन्फ्रेंस हुई थी, जिसके अंदर मेरे प्यारे बच्चों दुनिया भर से स्पाइस ट्रेडर्स आए थे। और ये कहाँ हुई है? चेन्नई के अंदर ये हुई थी। तो वन वर्ड इसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है, इंटरनेशनल स्पाइस कॉन्फ्रेंस 2023 कौन सी सिटी में हुई इंडिया की? Answer will be B. One word, एक अच्छा क्वेश्चन यहां पर बन सकता है, आप देख सकते हैं, ठीक है। Next, international renewable energy agency ARENA, उसकी थर्टींथ तेरहवीं तेरहवां सेशन हुआ था अबू धाबी में। कहां पर? अबू धाबी में। तो ARENA of course international renewable energy agency है, जो बेसिकली रिन्यूएबल एनर्जी जैसे कि solar, wind, small hydro, biogas, इस पर फोकस करती है। और उसकी मीटिंग कहाँ हुई थी? अबू धाबी में। तो बताएं अरीना की मीटिंग कहाँ हुई थी? हाँ, मीटिंग अबू धाबी में हुई थी। और क्वेश्चन पूछ रहा है कौन, हु वाज द प्रेसिडेंसी किसकी थी? और ये न्यूज हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए because guys R K Singh ने यहां पर ओपनिंग स्पीच दी थी and it was none other than India के पास इसकी प्रेसिडेंसी थी, ठीक। तो ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों देखो, एक होता है नेबरहुड, यानी कि आपके एकदम नेबरहुड कंट्रीज जैसे कि मालदीव्स, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, ये हमारे इमीडिएट नेबर्स हैं।
लेकिन एक चीज होती है extended neighbourhood, like Central Asian countries extended neighbourhood का पार्ट है, ईरान एक्सटेंडेड नेबरहुड का पार्ट है, East African countries extended neighbourhood का पार्ट है, और साउथ ईस्ट एशिया भी एक्सटेंडेड नेबरहुड का पार्ट है। और चाइना को चाइना के एरिया में मात देने के लिए हमें साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज के साथ अच्छे रिलेशंस रखने की जरूरत है। और दोस्तों वियतनाम इसलिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट देश हमारे लिए हो जाता है, क्योंकि वियतनाम पहली चीज इंडिया के आर्म्स एक्सपोर्ट के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट देश है। इंडिया ब्रह्मोस दे रही है वियतनाम को, तेजस बेचने के चक्कर में भी है इंडिया वियतनाम को कि तेजस खरीद ले वियतनाम, और बहुत सारी एम्यूनेशंस वियतनाम को इंडिया प्रोवाइड करती है। इवन वियतनाम के आर्मी ऑफिसर्स को भी बहुत बार इंडिया ने ट्रेन किया हुआ है for Viet. So Vietnam is a very important country. और वियतनाम के रिलेशंस जो हैं चाइना के साथ वो अच्छे नहीं चल रहे हैं। Why? Because of China. China का साउथ चाइना सी में aggression. Got it? So Vietnam के जो प्रेसिडेंट थे न्यूजेन जुआन फुक, उन्होंने रिजाइन किया है वियतनामीज कम्युनिस्ट पार्टी से, क्योंकि उनको बोला गया कि भाई ये करप्ट थे, बहुत सारी रॉन्ग डूइंग्स इन्होंने करी हैं एंड प्रॉब्लम्स क्रिएट करी हैं वियतनाम के लिए। तो गाइस क्वेश्चन है ये कौन सी कंट्री के प्रेसिडेंट थे? Of course it was none other than Vietnam, याद रखिएगा। तो चलिए एक बार मैं वियतनाम की भी आपको दर्शन करा दूं मैप पर, सो that आपकी बेसिक जियोग्राफी जो है वो भी कवर हो जाए। तो वियतनाम को अगर हम देखते हैं दोस्तों तो साउथ ईस्ट एशिया की one of the important countries हैं, और साउथ चाइना सी का जो वेस्टर्न शोर है ये देखें, ये रहा, ये पूरा वियतनाम है। वियतनाम की दो इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं, हनोई, ये है हनोई और ये है हो चिन मिन सिटी। ठीक है, जो कैपिटल है वो हनोई है, ये बात आपको याद रखनी है। Getting my point? सो ये है, बताएं क्या रिप्लाई करना है। हाँ जी, करंट प्रेसिडेंट कौन है कमेंट्स में ज़रूर बताएं, you can tell me, no issues there. तो वियतनाम साउथ चाइना सी में आपको दिखता है, यहां पर है, और जो ये पार्सल आइलैंड्स आपको यहां दिख रहे हैं, दिख रहे हैं, देखो ये रहे, इन पार्सल्स आइलैंड को लेकर वियतनाम में और चाइना में इश्यूज हैं। वियतनाम कहता है कि ये पार्सल आइलैंड मेरे हैं और चाइना कहता है these parcel islands are mine. दोस्तों ऑल दो ये जो पूरा रीजन है ये वियतनाम के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में आता है, पर फिर भी इलीगली चाइना इन पार्सल आइलैंड्स को क्लेम करता है, और आज ये आइलैंड्स चाइना के कब्जे में हैं, ये आइलैंड्स चाइना के कब्जे में हैं। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, अगली न्यूज की, नेक्स्ट न्यूज की बात कर लेते हैं जी। हम्म, आओ, लश्कर ताइबा के जो डेप्यूटी चीफ थे अब्दुल रहमान मक्की, एक you know Pakistani based terrorist थे, उनको ग्लोबल टेररिस्ट घोषित कर दिया गया by United Nations Security Council. देखिए आपको पता होना चाहिए, कल मैंने आपको यूएन के बारे में बताया भी था आई थिंक, इसको निकाल देना यार। तो देखो यूनाइटेड नेशंस, चलो मैं यूएन के जो सिक्स प्रिंसिपल बॉडीज हैं उनके बारे में कल आपको बताऊंगा अगली क्लास में, बट मैं आपको भी बताता हूँ कि यूएन की डिफेंस और टेररिज्म को देखने वाली जो बॉडी है उसको यूएनएससी बोलते हैं, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पांच परमानेंट मेंबर्स हैं और दस नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं। इन पांच परमानेंट मेंबर्स में से यूएस है, रूस है, चीन है, फ्रांस है और यूके है। अब इंडिया जब भी किसी भी टेररिस्ट को जो पाकिस्तान का है उसको ग्लोबल टेररिस्ट रिकॉग्नाइज पूरे वर्ल्ड में करवाना चाहता है तो इंडिया को पहले यूएनएससी में जाकर एक रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है, फिर करवाना पड़ता है। अगर India in non permanent members में है तो इंडिया खुद ये रेजोल्यूशन पास कर सकता है, नहीं तो किसी फ्रेंड को, फ्रांस को बोल दिया, यूके को बोल दिया। लेकिन जब भी इंडिया ने ऐसा किया है किसी भी पाकिस्तानी टेररिस्ट्स के अगेंस्ट, तो चाइना ने हमेशा ही इंडिया की इस बिड को ब्लॉक किया है। देखिए जो परमानेंट फाइव मेंबर्स हैं यूएनएससी के, इनके पास वेटो पावर होती है, यानी कि कोई भी डिसीजन यूएनएससी में मेजॉरिटी से लिया जाता है, ठीक है, मेजॉरिटी से। लेकिन अगर उस मेजॉरिटी में एक भी परमानेंट मेंबर नो बोलता है तो वो पूरा का पूरा डिसीजन can not be taken. तो हमेशा चाइना ने पाकिस्तानी टेररिस्ट्स को सेव किया है अपनी वीटो पावर का यूज करके। और जो ये मक्की हैं, जो 2008 मुंबई अटैक में इन्वॉल्व थे, इनको बहुत बार चाइना ब्लॉक कर चुका है, पर कब तक करेगा? तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की कमेटी है जिसका नाम है यूएनएससी one six seven, one two six seven, जिस कमेटी के तहत ग्लोबल टेररिस्ट अनाउंस किए जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर यही क्वेश्चन है, बताएं, Abdul Rahman Makki is the is the terrorist, ठीक है, ये चीज इंपॉर्टेंट है।
तो दोस्तों मेरे को लगता है कि ये ठीक ठाक क्लास हमारी हो गई है। अब जो वन वर्ड क्वेश्चंस हैं उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी और वो आपको अटेम्प्ट करने हैं, अबाउट तीस चालीस क्वेश्चंस और हैं वन वर्ड। तो इसी के साथ आज की जो सेशन है उसको मैं यहाँ एंड करूँगा आप लोगों के लिए, है ना। और एंड करने से पहले आपको बता देता हूँ कि हमारा जो बैच है IB ACIO का वो चालू हो चुका है, शुरू हो चुका है और आज से उसकी क्लासेस शुरू हो रही हैं। अगर आपको एडमिशन लेना है तो आप यूज़ करना कोड RTLIVE का। दोस्तों मैं पर्सनल तरीके से आपकी हेल्प करूंगा ये एग्ज़ाम क्लियर करने में। तो ये बैच आज चालू हो चुका है दोस्तों, और इसी के साथ आज की क्लास को समाप्त करूंगा। कल इसी समय मिलेंगे दोस्तों, और कोई भी डाउट है आप मेरे को टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर कहीं भी आप पूछ सकते हैं। हाफ एन आवर में मैं आपको पीपीटी जो पीडीएफ है वो प्रोवाइड करूँगा। कल सेम टाइम, कल ग्यारह बजे मिलेंगे, सवा ग्यारह बजे क्लास आपकी होगी। परसों कोई क्लास नहीं होगी, ऑलरेडी मैं आपको बता रहा हूँ, परसों there will be no class, उसकी जगह मैं क्लास सैटरडे को लूंगा, ठीक है ना। Okay bye.